हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Abhijeet और आप देख रहे हैं Jeetu World. इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग Spoken tutorial के द्वारा कंडक्ट कराए गए किसी भी Course का Certificate किस प्रकार अपने मोबाइल से Download कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर आपको ये लिंक दिख रहा होगा, आपको इस लिंक पर क्लिक करना है या फिर आपने जिस लिंक पर क्लिक करके सुबह में Exam दिया था आपको उसी लिंक पर फिर से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर साइन इन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको अपना ईमेल और पासवर्ड डालना है और फिर नीचे जो साइन इन दिख रहा है आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैं पहले अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाता हूँ क्या करना है। साइन इन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह आ जाएगा। यहाँ पर Spoken tutorial के द्वारा कराए गए सारे Course का नाम लिखा हुआ है। आपने जिस Course में Exam दिया है आपको देख लेना है उस Course में के सामने जहाँ पर आपने Exam के टाइम इंटर इनटू टेस्ट पर क्लिक किया था या इनरोल टेस्ट पर क्लिक किया था, वहीं पर अब आपको एक परसेंटेज दिखेगा जो आपने Exam में प्राप्त किया है। और अगर आप 40% से अधिक परसेंटेज लाए होंगे तो आपको यहाँ पर उसी परसेंटेज के नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा Certificate का, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो आपको Certificate पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप Certificate पर क्लिक करेंगे वो आपके मोबाइल में Download होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर मेरे मोबाइल में आप जो देख रहे होंगे ये पूछ रहा है कि कैंसिल करना है या Download करना है। ये इसलिए पूछ रहा है क्योंकि मैंने एक बार Certificate Download कर लिया है और दोबारा ट्राई कर रहा हूँ, इसलिए ये पूछ रहा है कि सेम फाइल आप दोबारा Download करना चाहते हैं या नहीं। यहाँ पर मैं कैंसिल कर देता हूँ। अगर आप एक के बाद भी एक से ज़्यादा बार भी Certificate को Download करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये आपको समझ आया होगा। अगले वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग Spoken tutorial के Course का Exam ऑनलाइन अपने मोबाइल से किस प्रकार दे सकते हैं। तो अगर अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को Like और Share ज़रूर करें। धन्यवाद।